हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप लोग? मैं हूं अभिजीत और आप सबको फिर से एक बार स्वागत करता हूं Finance Jankari यूट्यूब चैनल पर। दोस्तों आज की वीडियो के अंदर हम बात करेंगे ICICI bank platinum credit card के बारे में। दोस्तों इसका अभी कोई ज्वाइनिंग फी या कोई भी एनुअल फी नहीं है। ये credit card आपको लाइफ टाइम फ्री मिल सकता है। इस credit card का क्या क्या Benefits है, Eligibility क्राइटेरिया क्या है और इस credit card के लिए आप कैसे अप्लाई कर सकते हैं, सारे चीज़ें मैं आपको डिटेल्स में बताने वाला हूँ। तो अगर आप भी ICICI bank platinum credit card के बारे में जानना चाहते हैं तो इस वीडियो को लास्ट तक जरूर देखना। वीडियो शुरू करने से पहले अगर आपने अभी तक Finance Jankari यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो banking, personal finance and investment related videos देखने के लिए इस चैनल को अभी कभी सब्सक्राइब कर लीजिए और पास में जो बेल आइकन है उसको भी प्रेस कर देना। चलिए दोस्तों, बिना टाइम वेस्ट किए आज की वीडियो को शुरू करते हैं। आप यहाँ पे देख सकते हैं ये credit card आपको लाइफ टाइम फ्री मिल सकता है। कैसे मिलेगा सारी चीज़ें मैं आपको बताने वाला हूँ। तो चलिए एक एक करके सारी चीज़ें डिस्कस करते हैं। तो दोस्तों चलिए सबसे पहले हम बात करते हैं ICICI bank platinum credit card का फीचर्स एंड Benefits के बारे में। उसके बाद मैं आपको बताऊंगा इस credit card के लिए आप कैसे अप्लाई कर सकते हैं और इस credit card का क्या क्या चार्जेस और फीस लगता है। तो दोस्तों सबसे पहला Benefits, आपको इस credit card के साथ पेबैक पॉइंट मिलता है, जिस पेबैक पॉइंट को आप as a gift voucher redeem कर सकते हैं। अमेजोन, फ्लिपकार्ट और भी बहुत सारे ऐसे ऑप्शन है जिसमें आप रिडीम कर सकते हैं। ये आपका जो भी Cashback मिलेगा पेबैक के थ्रू। दोस्तों आपको टू पेबैक पॉइंट मिलेगा एवरी वन हंड्रेड रुपीज़ स्पेंड। अगर आप कोई भी स्पेंड करते हैं ऑनलाइन हंड्रेड रुपीज़ का तो आपको टू पेबैक पॉइंट मिलेगा। और अगर आप यूटिलिटीज़ एंड इंश्योरेंस कैटेगरी में पेमेंट करते हैं तो उसमें आपको वन हंड्रेड रुपीज़ स्पेंड पे वन पेबैक पॉइंट मिलेगा। तो दोस्तों इसका जो रिवार्ड प्रोग्राम था ये मैंने आपको बता दिया। इसके साथ साथ दोस्तों आपको यहाँ पे फ्यूल सर्चेस का भी Benefits मिल जाता है। वन परसेंट का फ्यूल सर्च वेवर आपको मिल जाएगा इस कार्ड के साथ। लेकिन आप ध्यान रखिएगा आपका जो मैक्सिमम ट्रांजैक्शन है आप चाहे किसी भी पेट्रोल पंप पे करते हैं तो वो मैक्सिमम फोर थाउजेंड रुपीज़ तक ही अलाउड है। अगर उससे ज़्यादा आप ट्रांजैक्शन करते हैं तो दोस्तों आपका यहाँ पे जो वन परसेंट का फ्यूल सर्चेस वेवर है वो आपको नहीं मिलेगा। दोस्तों आपको यहाँ पे कुलिनरी ट्रीट की तरफ से आप यहाँ पे ट्रीट दिया जाएगा। अगर आप डाइनिंग में बहुत ज़्यादा पसंद रखते हैं, टू थाउजेंड फाइव हंड्रेड रेस्टोरेंट से ज़्यादा आप पार्टिसिपेट कर सकते हैं डाइनिंग के लिए, जिसमें आपको फिफ्टीन परसेंट तक का आपको यहाँ पे डिस्काउंट मिल जाएगा। आप ज़्यादा जानकारी के लिए कुलिनरी ट्रीट्स डॉट कॉम पर विजिट कर सकते हैं। दोस्तों ये कार्ड दो पेमेंट प्रोसेसर के साथ आते हैं। सबसे पहले वीज़ा और दूसरा आता है मास्टर कार्ड। दोनों बेस्ट है, दोनों सारे जगह पे एक्सेप्ट करते हैं। किसी किसी के पास अमेरिकन एक्सप्रेस का भी credit card होता है तो वो हर जगह काम नहीं करता, लेकिन वीज़ा और जो मास्टर कार्ड होते हैं ये हर जगह आपको काम कर जाएगा। दोस्तों जैसे मैंने आपको पहले ही बताया आईसीआईसीआई बैंक का जो प्लेटिनम चीप credit card है ये दोस्तों एंट्री लेवल credit card है, ठीक है। तो इसमें आपको बहुत ज़्यादा लोडेड फीचर्स तो नहीं मिलेगा, लेकिन जो भी फीचर्स एंड Benefits था वो मैंने आपको बता दिया। चलिए अभी हम बात करते हैं फी एंड चार्जेस के बारे में। उसके बाद मैं आपको बताऊंगा कि आप कैसे आईसीआईसीआई बैंक का प्लेटिनम credit card के लिए अप्लाई कर सकते हैं।
दोस्तों देखिए, अप्लाई करने के बहुत सारे तरीके हैं, मैं आपको सारे तरीका बताऊंगा, तो आप सबसे रिक्वेस्ट है कि प्लीज़ आप इस वीडियो को लास्ट तक जरूर देखना। अप्लाई प्रोसेस बताने से पहले मैं आपको फी एंड चार्जेस के बारे में बता देता हूँ। जैसे कि मैंने आपको पहले ही बताया कि इसका कोई भी ज्वाइनिंग फी और कोई भी एनुअल फी नहीं है, लेकिन इसके अलावा भी बहुत सारे फी होते हैं। जैसे कि आप यहाँ पे बिल पेमेंट नहीं करते तो आपको पता है कि आपका जो ड्यू अमाउंट होता है उसके ऊपर इंटरेस्ट लगता है, जो कि बहुत ज़्यादा है। आप यहाँ पे देख सकते हैं कितना ज़्यादा है, फोर्टी परसेंट से भी ज़्यादा आपको यहाँ पे एनुअली पे करना पड़ेगा अगर आप टाइम पे बिल पेमेंट नहीं करते हैं तो। दोस्तों इस कार्ड के लिए जो मिनिमम एज रखा गया है वो 23 इयर्स। अगर आप 23 इयर्स ओल्ड है तो आप इस कार्ड के लिए अप्लाई कर सकते हैं। इस credit card का जो Eligibility क्राइटेरिया है, आपका जो सिबिल स्कोर है वो 750 से ऊपर होना चाहिए, वो डिसेंट स्कोर माना जाता है। उसके साथ साथ आपका जो एज मैंने अभी आपको बताया कि 23 इयर्स ओल्ड होना चाहिए। इसके साथ आपके पास कोई भी इनकम प्रूफ होना चाहिए। अगर आप बिजनेस पर्सन है तो आप आईटीआर दे सकते हैं और अगर आप सैलरीड पर्सन है तो आप अपना सैलरी स्लिप भी दे सकते हैं। दोस्तों ICICI bank platinum credit card का क्या क्या Eligibility है उसको मैं फिर से समराइज कर देता हूँ। देखिए, सबसे पहले आपका जो क्रेडिट स्कोर है वो अच्छा होना चाहिए। सिबिल 750 से ऊपर होगा तो ये डिसेंट स्कोर माना जाता है, आपको कार्ड मिलने का पॉसिबिलिटीज़ बहुत ही ज़्यादा होता है। उसके साथ साथ आपका जो एज है वो 23 इयर्स होना चाहिए एंड आपको यहाँ पे एक इनकम प्रूफ की ज़रूरत पड़ेगा। अगर आप बिजनेस पर्सन से तो आप आईटीआर दे सकते हैं और अगर आप सैलरीड पर्सन से तो आप अपना पे स्लिप भी दे सकते हैं। तो दोस्तों यही बेसिक सा Eligibility क्राइटेरिया है, अगर आप इसको फुलफिल करते हैं तो आप इस credit card के लिए अप्लाई कर सकते हैं। चलिए अभी हम बात करते हैं कि आप कैसे ICICI bank platinum credit card के लिए अप्लाई करेंगे और आपको ये credit card कैसे मिल सकते हैं। दोस्तों देखिए, आईसीआईसीआई बैंक का जो प्लेटिनम credit card है ये आपको दो तरह से मिल सकते हैं। सबसे पहले आप एफडी के अगेंस्ट, मतलब आप फिक्स डिपॉजिट कर सकते हैं, उसके अगेंस्ट में आप सिक्योर्ड credit card भी ले सकते हैं। अदरवाइज आप इसको अनसिक्योर्ड कार्ड अप्लाई करके भी ले सकते हैं। दोस्तों अनसिक्योर्ड कार्ड, दोस्तों आईसीआईसीआई बैंक या किसी भी बैंक में कैसे आपको अनसिक्योर्ड कार्ड मिलेगा वो मैंने ऑलरेडी एक वीडियो में बताया था, अभी मैं फिर से एक बार रिपीट कर देता हूँ। अगर आप किसी भी बैंक में अकाउंट ओपन करते हैं उसके बाद आपको थोड़ा बहुत अच्छा बैलेंस मेंटेन करना है और उसके साथ साथ आपको हर तरह की ट्रांजैक्शन करना है उस अकाउंट के अंदर। अगर आप छः महीने से लेके एक साल तक किसी भी अकाउंट पर अच्छा खासा ट्रांजैक्शन करेंगे तो जो मोस्ट पॉपुलर बैंक जैसे ICICI, Axis bank and HDFC bank, ये तीनों बैंक में आपको प्री अप्रूव्ड credit card मिल जाता है। स्टार्टिंग में आपको प्लेटिनम credit card मिलता है। उसके बाद दोस्तों आप यहाँ पे आईसीआईसीआई को जो अमेजन पे credit card है उसके लिए भी और उसका अपार वर्जन के लिए भी आप अपग्रेड कर सकते हैं। तो दोस्तों अगर आप एफडी के अगेंस्ट लेना चाहते हैं तो आप फिक्स डिपॉजिट ओपन करके उसका 80% तक का लिमिट आप ले सकते हैं, जो कि आपको मिल जाएगा 100%। लेकिन अगर आप प्री अप्रूव्ड या आप खुद से अप्लाई करके लेना चाहते हैं आईसीआईसीआई बैंक का credit card अनसिक्योर्ड, तो आपको यहाँ पे सबसे पहले आप ऑनलाइन अप्लाई भी कर सकते हैं। अदरवाइज मैंने आपको जैसे बताया कि सेविंग्स अकाउंट ओपन करके आप प्री अप्रूव्ड ऑफर के लिए वेट कर सकते हैं। दोस्तों अगर आप ऑनलाइन अप्लाई करना चाहते हैं तो उसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन पे मिल जाएगा, उस लिंक पे आप क्लिक कीजिए। लिंक पे क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पे एक ऑप्शन मिलेगा गेट credit card ऑनलाइन, उस ऑप्शन के ऊपर आपको क्लिक करना है। आप जैसे उस ऑप्शन के ऊपर क्लिक करेंगे तो दोस्तों आपका यहाँ पे Eligibility चेक करने के लिए कुछ डिटेल्स पूछा जाएगा, जैसे आपका फर्स्ट नेम, आपका लास्ट नेम, आपका date of birth, mobile number, आप कौन सा सिटी में रहते हैं, आपका ईमेल आईडी क्या है और आपका एम्प्लॉयमेंट स्टेटस क्या है, वो सारा चीज़ें आपको यहाँ पे डालना पड़ेगा। उसके साथ साथ आपका नेट इनकम, आपने अगर आईटीआर फाइल किया वो भी आपको बताना पड़ेगा। और अगर आप किसी बैंक का ऑलरेडी कोई भी credit card यूज़ करते हैं तो कौन सा बैंक है वो सारे चीज़ आपको यहाँ पे देना पड़ेगा। उसके बाद जो डिक्लेरेशन का फॉर्म है उसमें टिक करना है। उसके बाद आपको गेट ऑफर्स के ऊपर क्लिक करना है। आप ये सारे डिटेल्स डालने के बाद जैसे गेट ऑफर्स के ऊपर क्लिक करेंगे तो अगर आप ये credit card के लिए एलिजिबल होंगे तो आपका यहाँ पे विथ लिमिट बता दिया जाएगा कि आप इतना तक का क्रेडिट लिमिट पा सकते हैं। दोस्तों गेट ऑफर पे क्लिक करने के बाद अगर आपको यहाँ पे एलिजिबल नहीं शो करता तो आप क्या कीजिए, तो दोस्तों आप एक सेविंग्स अकाउंट ओपन कर लीजिए, उसमें आप अच्छा खासा अमाउंट मेंटेन कीजिए, वन लाख से टू लाख आप मेंटेन कीजिए। उसके साथ साथ आप बहुत ज़्यादा ट्रांजैक्शन कीजिए अकाउंट में, जिससे आईसीआईसीआई को लगा कि आपका जो ट्रांजैक्शन वैल्यू है वो बहुत ज़्यादा है तो आपको credit card देगा तो स्पेंड आप अच्छे से कर पाओगे। तो उसके बेसिस पे आपको प्री अप्रूव्ड ऑफर मिल जाता है। ये पर्सनली टेस्टेड है दोस्तों। इस तरह से मैंने H D F C bank, I C I C I and Axis bank का बहुत सारा credit card लिया प्री अप्रूव्ड ऑफर में। तो दोस्तों आपको भी मिल सकता है। अगर आपको इसके रिलेटेड जानकारी चाहिए तो आप नीचे कमेंट कर सकते हैं। तो दोस्तों आप ऐसे ICICI Bank का credit card के लिए अप्लाई कर सकते हैं। इस वीडियो के अंदर मैंने आपको बताया ICICI bank platinum credit card के लिए आप कैसे अप्लाई कर सकते हैं, इसका फीचर्स एंड Benefits क्या है, क्या चार्जेस है, सारी चीज़ें मैंने आपको बता दिया। इसके अलावा अगर आपके मन में कोई और डाउट है तो आप नीचे कमेंट कर सकते हैं, मैं आपको रिप्लाई करने की पूरी कोशिश करूंगा। ये वीडियो पसंद आया तो एक लाइक जरूर कर देना। और अगर आपने अभी तक Finance Jankari यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो banking, personal finance and investment related videos देखने के लिए इस चैनल को अभी कभी सब्सक्राइब कर लीजिए। और दोस्तों जो पास में बेल आइकन है उसको भी प्रेस कर देना, ताकि मैं जैसे कोई न्यू वीडियोस अपलोड करूंगा वो सारे वीडियोस का नोटिफिकेशन आपके पास चला जाएगा। सो चलिए दोस्तों मिलते हैं आप सबके साथ नया और एक फ्रेश वीडियो में। तब तक के लिए गुड बाय, जय हिंद।